हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, कैसे हो आप सब। उम्मीद करते हैं सारे लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से आप सभी की प्रिपरेशन चल रही होगी। cgl 24 का एग्जाम 9 सितंबर से शुरू होने वाला है। तो अब बच्चे बहुत दिन से मैसेज करें कि भैया cgl 24 के बच्चों का तो टाइम आ गया, उनका एग्जाम तो बगल में, प्लीज़ आप 2025 की बात करो, 2025 के ऊपर वीडियोस बनाओ। यकीन मानो बहुत सारे मैसेज आप करते हो, चाहे आप बात करें Telegram पे या फिर आप बात करें Instagram पे या यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में। तो ये फाइनली एक हम नई सीरीज शुरू करने वाले हैं cgl 25 के स्टूडेंट के लिए। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। देखो एक वीडियो बना के अगर सपोज करो हम एक वीडियो बना दें तीस मिनट की, चालीस मिनट की, एक घंटे की, तो हम सब कुछ आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इसीलिए हम नई सीरीज लेके आ रहे हैं जो cgl 2025 के बच्चों के लिए रहने वाली, जहां पे हम हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे। मतलब छोटी से छोटी बात, जैसे कितना टाइम लगेगा, कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, कौन सी किताब से पढ़ाई करनी चाहिए, किस हिसाब से मैं अपने चारों सब्जेक्ट को मैनेज करना चाहिए, मॉक टेस्ट कब कब देने चाहिए। तो हर एक छोटा सा छोटा सवाल जो एक बिगिनर बच्चा, देखो ये वीडियो उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है जो cgl 2024 की तैयारी कर रहा है, जिनका स्कोर 120 आ रहा है, 130 आ रहा है, 150 आ रहा है। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनका स्कोर 40 नंबर, 50 नंबर, 60 नंबर, उनके लिए। मतलब ये वीडियो, मतलब ये सीरीज जो हमने शुरू की आज से, ये सीरीज उन लोगों के लिए जो बिल्कुल आज पहली बार आप तैयारी शुरू करने जा रहे हैं, या फिर जो 70-80 नंबर के आसपास भी है कि उन्हें पता नहीं है कि 2025 के लिए उन्हें किस हिसाब से पढ़ाई करनी है। तो ये वीडियो आप पूरा देखना, इस वीडियो में सीरीज के बारे में हम सारी जानकारी आपको देंगे, तो एंड तक वीडियो में बने रहना, ठीक है। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो भाई। आपको इस सीरीज से हम गारंटी दे रहे हैं बहुत फायदा होने वाला है अगर आप एक बिगिनर हो तो, ठीक है। चलो आगे बढ़े, उससे पहले आपको बता दें कि टेक्स्ट बुक की एक सेल आ गई है, जहां पर इनका जो प्राइस है पास का वो थोड़ा सा डाउन हो गया है, वो इसमें है 439, और जो ये सेल है ये 29, 30 और 31, ये सिर्फ 3 दिन के लिए है, और 1 सितंबर से जिसका जो प्राइस होगा वो 699 हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा काम आपको बताना है कि सही चीज़ क्या है। तो अगर आप cgl 24 की तैयारी कर रहे हो, 25 की करने वाले हो, या फिर अदर एग्जाम चाहे एमटीएस का हो, जीडी का हो, अगर ये सब एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो एक बात अभी से सुन लो मेरी, आप बिगनर हो तो अभी से ध्यान रखो कि विदाउट मॉक टेस्ट आपका सिलेक्शन नहीं होना, तो ये चाहिए ही चाहिए। और इसमें भी आपको अगर मॉक टेस्ट लेना है तो ये Pass Pro आप परचेस करोगे। तो जो भी बच्चे 2025 की तैयारी करोगे या 24 की जो तैयारी कर रहे हैं, या फिर सीएचएसएल का हो या फिर ssc के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो इस मॉक टेस्ट को परचेस करके रख लो, आपका फायदा यहीं से होगा। यकीन मानो यही वो है जिससे आपका स्कोर बढ़ेगा। स्पेशली cgl 24 वाले बच्चों की बात कर रहे हैं जिनका आखिरी समय, आखिरी के 10 दिन है, तो भाई भर भर के मॉक टेस्ट लगाओ, पीवाईक्यू मॉक लगाना, ठीक है। चलो इसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप जाके चेक कर लेना। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए cgl 2025 की बात करें तो ये एकदम परफेक्ट टाइम है तैयारी करने के लिए। पहले बात करते हैं, बहुत से बच्चे ऐसे होंगे इस समय जो 50 नंबर के आसपास हैं, कहने के मतलब जो बिल्कुल शुरुआत कर रहे हैं, जो बिल्कुल बिगिनर हैं, जिन्होंने इससे पहले कभी ssc के बारे में पढ़ाई नहीं की, उन्हें पता है 40-50 नंबर के आसपास आ रहा है, अभी हाल ही में महीना 15 दिन 10 दिन पहले तैयारी शुरू की है। या फिर कुछ ऐसे बच्चे भी होंगे जो 80-90 के आसपास होंगे। तो पहली बात सुनो, जिनका स्कोर 80 से 90 नंबर आ रहा है, इन लोगों की हम बात करेंगे तो हम इतना ही बोलेंगे आपको कि आप तैयारी 2025 की करोगे लेकिन पेपर देने जरूर जाओगे। मतलब आपको ऐसा लग रहा है कि यार मेरे चांस नहीं है, 70-80 नंबर आ रहे हैं, मेरे चांस नहीं है, तो इस केस में ठीक है आप 25 को सोच के तैयारी करना शुरू कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पेपर स्किप मत करना, हम तो ये बोलेंगे अगर आपके 50 नंबर भी आ रहे हैं और आपने cgl 24 का फॉर्म फिल किया है तो पेपर देने जरूर जाना। पहली बात तो ये सुन लो, तो पेपर देने तो जाना ही जाना है। बाकी अब ये सही समय है आपको तैयारी करवाने का। देखो हम ईमानदारी से बताएं आपको, आ, हम अपनी बात करते हैं। हमने 2017 cgl दिया है, मेरा प्री निकल गया था, मेरा मेंस निकल गया था, एंड हम फाइनल रिजल्ट में जो होता है ना डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्टिव भी दे चुके थे, फाइनल कट ऑफ है मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था क्योंकि मेरे नंबर कम थे, तो हम वहाँ से बाहर हो गए थे। लेकिन हमने 2017 से एक्सपीरियंस कमाया था जो मेरा 18 में काम आया। फिर 18 मेरा pre mains and final result हो गया और मेरी नौकरी भी लग गई, हमें अपने ही होम टाउन में जॉब मिली, ठीक है। तो हमने बहुत सारी गलतियां की, ऐसा नहीं है कि हम पहले अटेम्प्ट में ssc cgl निकाल दिए थे, हमने भी काफ़ी सारी गलतियां की। तो हम अपनी गलतियों के एक्सपीरियंस से आपको चीज़ें सिखाने की कोशिश करने वाले हैं इस सीरीज़ में। तो इस सीरीज़ में आपको हर एक चीज़ मिलेगी, हमने बोला ना हर एक चीज़ को बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं इस सीरीज़ के अंदर। तो पहला काम आपको जो करना है वो नीचे कमेंट सेक्शन में जाओ और आपको कहाँ कहाँ पर दिक्कत आ रही है, क्योंकि हमें एक बड़ा वीडियो बनाना है। पहले तो एक हमारा मेन वीडियो रहेगा, सुन लो, cgl 25 के ऊपर एक हमारा मेन वीडियो रहेगा जहाँ पे हम चारों सब्जेक्ट की बात करेंगे एंड स्टार्टिंग बताएंगे कि शुरुआत आपको कहाँ से करनी है। देखो यूट्यूब पर तो मेरी बहुत सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी, लेकिन अब हम चाहते हैं कि एक सिस्टम, एक सीक्वेंस वाइज, एक सीरीज़ के हिसाब से हमारी वीडियोस बनती चलें, ताकि आपको ये पता चले कि हमें शुरुआत कहाँ से करनी। मतलब अगर आपकी तैयारी का अगर आपकी तैयारी का डे वन है तो डे वन पे आपको क्या पढ़ना है। हम उन बच्चों की बात कर रहे हैं जिनका लिटरली स्कोर 10 से 20 नंबर आ रहा है। मतलब अगर आपका स्कोर 10 से 20 नंबर भी आ रहा है तो आपको किस हिसाब से शुरुआत करनी चाहिए। देखो अगर हम आपसे बोल दें आज से कि जाओ बच्चा एक काम करो, 8 घंटा पढ़ना शुरू कर दो, तो आप एक दो दिन शायद पढ़ भी लो, लेकिन बात रिदम नहीं बनेगा। तो शुरुआत हमेशा बहुत छोटे से की जाती है। यही चीज़ें अपने हम टारगेट स्टडी ग्रुप में भी बताते हैं लोगों को। अच्छा, स्टडी ग्रुप के लिए भी काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो स्टडी ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए, एडमिशन लेने के लिए, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बताओ। अगर ज़्यादा बच्चे बोलेंगे, वैसे तो मेरा प्लान था कि हम अक्टूबर में लेके आएंगे, लेकिन अगर ज़्यादा बच्चे बोलेंगे तो हम फिर कोशिश करेंगे अभी सेप्टेम्बर में ही निकाल देंगे 2025 वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। हाँ, तो हम सबसे पहले तो इस जो सीरीज़ हमारी है, इस सीरीज़ की बात करें तो इसमें हम डे जीरो यानी डे वन से बताएंगे, बिल्कुल शुरुआत से कि आपको शुरुआत कहाँ से करनी है। बहुत सी बार ऐसा होता है ना कि बच्चे ने किसी टीचर का पेड बैच ले लिया या बच्चे ने आ, किसी कोचिंग को ज्वाइन कर लिया, पर उसे ये समझ नहीं आ रहा कि मैं शुरुआत कहाँ से करनी है। क्योंकि बहुत बार क्या होता है ना कि मतलब टीचर पढ़ाता बहुत अच्छा, हम किसी टीचर की वो इंसल्ट नहीं कर रहे या कुछ भी नहीं बोल रहे, पर बच्चे को गाइडेंस देना एक अलग चीज़ हो जाती है और पढ़ाना अलग चीज़ हो जाती है। मेरी बात समझे? हम यहाँ पे ये नहीं बोले कि टीचर को गाइडेंस देना नहीं आता, लेकिन आप किसी टीचर के उसमें जैसे सपोज करो मेरे मैथ्स के बैच आपने ले लिया, हमसे पढ़ना आपने शुरू कर दिया, लेकिन क्लास में हम आपको छोटी छोटी बातें तो नहीं बताएंगे, हम बताएंगे क्या कि मैथ का सवाल कैसे लगाना, हम वो वाली चीज़ें बताएंगे। तो आपको अलग सी जो गाइड करने का काम है वो मेरा काम है, वो हम आपको बताएंगे, गाइड हम करेंगे कि आपको शुरुआत कैसे करनी। क्योंकि अब बच्चों को कुछ भी सपोज करो किसी बच्चे को जीरो आइडिया, उसे कुछ नहीं पता और उसे cgl 25 की तैयारी करनी है, तो हम आपको बताएंगे कि cgl है क्या। हम एक वीडियो इसके ऊपर बनाएंगे कि cgl है क्या, बहुत डिटेल में बात करेंगे, कौन सी पोस्ट है आपके लिए, कौन सी पोस्ट अच्छी है, जॉब प्रोफाइल क्या है। क्योंकि जब हमें मेरे दिमाग में चीज़ें होंगी कि यार हमें इस पोस्ट को टारगेट करना है, ठीक है, तब हम उसके बारे में, जब हम किसी चीज़ के बारे में सपने देखेंगे तभी तो उसे अचीव कर सकते हैं।
मेरी बात समझे? तो हम ये कहने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे कि cgl 25 के लिए हम एक हर एक छोटी से छोटी चीज़ जो आपको नहीं पता है वो हम बताने वाले हैं। तो इसीलिए हम आपसे बोल रहे हैं कि कमेंट सेक्शन में जाओ और जो भी आपका सवाल है cgl 25 को लेके आप बिंदास वहाँ लिखना शुरू करो, हर कोई जिसे आपको कोई भी सवाल हो, ठीक। और ये आप मेरी सीरीज़ की हर वीडियो में कर सकते हो। ये सीरीज़ का पहला एपिसोड है, ये एक इंट्रोडक्शन आप बोल सकते हो, ये एक इंट्रोडक्शन है cgl 25 के लिए। इसके बाद वीडियो और आने शुरू हो जाएंगे और फिर वो वीडियोस ऐसे होंगे जहां से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। हम गारंटी दे रहे हैं ये सीरीज़ जो हमारी है ये बिगिनर के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तो पहले तो ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि आप इंटरेस्टेड हो या नहीं, एक्साइटेड हो या नहीं। अगर नहीं हो, मान लो बच्चे कमेंट ही नहीं कर रहे या मतलब ऐसा लग रहा है कि नहीं यार अभी cgl 25 के लिए सही टाइम नहीं है उन्हें, उन बच्चों के हिसाब से, तो फिर वीडियो ना ही बनाए। मेरी बात समझे? तो हम ये बोलना है कि अगर आप इंटरेस्टेड हो कि ये cgl 25 की जो सीरीज हम शुरू करने वाले हैं, ठीक है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना और सवाल भी लिखो साथ में कि भैया हमें इस इस जगह दिक्कत आ रही है, आप बताओ इसका सॉल्यूशन क्या है। जैसे सवाल बन सकता है, एक सवाल ये है कि भैया हमें कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, तो इसका आंसर हम सिंपल सा अभी दिए दे रहे हैं कि पढ़ाई कभी घंटे के हिसाब से नहीं होती, पढ़ाई इस हिसाब से होती है कि हमें कितना कंप्लीट करना है, एक दिन में कितना पढ़ना है। तो ये काम मेरा है, हम आपको बताएंगे कि आपको एक दिन में कितने घंटे पढ़ाई करनी है। हम घंटे मतलब कितना चीज़ें कंप्लीट करनी है, मतलब घंटे का मतलब यहाँ से टाइम का नहीं है, घंटे का मतलब मेरा वो हो गया कि मैथ में कितने सवाल लगाने, इंग्लिश में क्या पढ़ना है, रीजनिंग में क्या पढ़ना है, जीके में क्या पढ़ना है। अच्छा, समस्या ये भी आती है बच्चों की कि भैया एक दिन में चारों सब्जेक्ट पढ़ने हैं कि नहीं पढ़ने, तो हमने क्या बोला, हम एक छोटा सा छोटा सवाल जो भी आपका होगा उसको हम वीडियो में आंसर करने वाले हैं। तो कुछ भी आपकी समस्या हो बिंदास लिखो। इसके अलावा हम सबसे पहले काम ये करेंगे कि आपको एक लॉन्ग वीडियो बना के देंगे। वो वीडियो मेरे हिसाब से एक घंटे के आसपास तक का हो सकता है, क्योंकि चीज़ें बताने में टाइम लगता है। ये कोई टिकटॉक का वीडियो नहीं है, Instagram की रील नहीं है कि एक मिनट में सारी चीज़ें हमने आपको एक्सप्लेन कर दी। भाई चीज़ों में टाइम लगता है, तो जो स्ट्रेटजी वाली वीडियो होती है, डिटेल वीडियो होती है, तो उनमें टाइम लगता है, वो बड़ी बड़ी वीडियो होती है, एक एक घंटे की वीडियो हो जाती है कभी कभी, ठीक है। तो वो वीडियो भी आपको हम प्रोवाइड करेंगे। तो उसमें हम क्या बताएंगे कि आपको मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कौन सी किताब होनी चाहिए, हर एक चीज़। तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ये लिख के बताओ कि क्या आप इंटरेस्टेड हो मेरी ये cgl 25 के सीरीज़ के लिए। बाकी ये जो टाइम है ये एकदम परफेक्ट टाइम है cgl 25 के लिए, क्योंकि देखो ऐसा है, जो बच्चा cgl 24 के लिए एक सौ तीस, एक सौ पचास ये स्कोर कर रहा है, तो वो तो cgl 24 पे ही फोकस करेगा, जाहिर सी बात है, उसका तो इस वीडियो से कोई लेना देना है नहीं। ये वीडियो हम बना रहे हैं BEGINNERS के लिए, जो शुरुआत कर रहे हैं, जिनका स्कोर 50, 60, 70, 80 नंबर के आसपास आ रहा है, जिन्हें लगता है कि यार वो cgl 25 के लिए तैयारी कर रहे हैं। पेपर देने आप भी जाओगे, लेकिन साथ में आपको बोलेंगे कि आप cgl 25 की तैयारी अभी से करना शुरू कर दो, क्योंकि देखो ऐसा है, तैयारी को कंप्लीट होने में टाइम लगता है। ऐसा नहीं होता कि जब पेपर का नोटिफिकेशन आएगा तब हम पढ़ना शुरू करेंगे यार मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। होता यह है कि भाई आज से आप शुरू करोगे तब एक साल बाद, एक साल बाद आप काबिल हो जाओगे। ईमानदारी से बोलो तो पूरा एक साल लग जाता है अपने सिलेबस को ईमानदारी से कंप्लीट करने में। मेरी बात समझे?
जल्दबाजी नहीं करनी होती। बहुत बच्चे ये भी गलती करते हैं कि शुरू तो कर दिया जोश जोश में कि नहीं जल्दी खत्म करना, जल्दी खत्म करना, और जल्दी खत्म भी कर दिया पर दिमाग में कुछ आए नहीं, तो आपको पढ़ना कैसे ये भी बताना मेरी जिम्मेदारी है। तो जो cgl 25 की सीरीज़ का हम सोच रहे हैं इसके बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आपका जो भी सवाल हो वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो। और इसके बाद जो अगली वीडियो आएगी उससे आपको आइडिया लगने लगेगा कि cgl 2025 की तैयारी हमें कैसे करनी है, ठीक है। तो काफ़ी सारी वीडियोज़ आने वाली हैं इस सीरीज़ के अंदर, और हम आपको गारंटी दे रहे हैं अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो करते हो तो cgl 2025 में आप अपनी एक सीट पक्की ज़रूर करोगे। बाकी अगर आप इंटरेस्टेड हो, आप तैयार हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ फटाफट, क्योंकि जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे उतना ज़्यादा भाई हमें भी तो मोटिवेशन मिलना चाहिए। अगर हम आपके लिए कुछ अच्छा काम कर रहे हैं तो बदले में ये तो उम्मीद कर सकते हैं कि आप लाइक करोगे वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करोगे, हमें भी थोड़ा सा मोटिवेट करोगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी आपका क्या सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, और हम इस सीरीज़ को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं। तो आज का अपना जो पहला एपिसोड था ये सिर्फ एक इंट्रोडक्शन वाला वीडियो था जहाँ पे हमने चीज़ें आपको बता दी। अब जो इसका इसके बाद का वीडियो आएगा वहाँ से cgl 25 के लिए आप बिल्कुल तैयार हो जाओ, क्योंकि जो अगली वीडियो आने वाली है उसमें कोई फालतू की बात नहीं होगी, कोई टाइम पास नहीं होगा, हम वही चीज़ें आपको बताएंगे जो आपके लिए ज़रूरी हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। मजा करो, ऐश करो, खुश रहो, खुश रखो, बाय बाय।